Bihar STET latest news. देखिए, Blind federation Casementioning की बातें कहाँ तक सच है, हम आज इसी के बारे में बात करेंगे। चूँकि कल पूरे दिन भर यह खबर छाया रहा कि Blind federation केस जो है से मेंशनिंग हो गया और एक समाचार पत्र प्रभात खबर जो था इसे विस्तार से जगह भी दिए थे। देखिए, यही था, नियोजन को शिक्षा विभाग ने केस कराया मेंशन, यानी एक बहुत बड़ी खबर थी। चूँकि जब किसी भी केस का मेंशनिंग हो जाता है तो ऑफकोर्स है कि उस पर सुनवाई की जाएगी बहुत जल्द। तो ये एक अच्छी राहत भरी खबर थी हमारे बिहार STET वाले के लिए, क्योंकि जो भी अभी शिक्षक बहाली रुकी हुई है वह एक ही कारण है, और वह कारण है जो मुख्य है वह है आपका चौरानवे हज़ार बहाली को लेकर जो Blind federation केस चल रहा है वही रुकावट डाले हुए और वही सब पर स्टे भी लगाए हुए हैं। और एक कारण और अगर हम जानने का प्रयास करें तो वो है कोविड नाइन्टीन के प्रभाव के कारण जो है पूरी तरीके से कार्यालय या जितने भी ऑफिस है वो सारे अभी बंद पड़े हैं। तो इन सब मुद्दों के कारण अभी किसी भी प्रकार की बिहार STET में आगे बहाली नहीं बढ़ रही। लेकिन जैसे ही जो Blind federation केस है उसका अगर मेंशनिंग हो गया, और ये सही बात भी है, यहाँ पे झूठ नहीं। देखिए, कोई भी न्यूज़पेपर है, प्रभात खबर हो, दैनिक जागरण या हिंदुस्तान, कोई भी होती है, तो वह बिना सबूत के या बिना सूचना के कोई समाचार नहीं छापती है। इसलिए आप लोग भ्रम में न रहें और यह न्यूज़ बिल्कुल सत्य है, क्योंकि प्रभात खबर ने जो रिपोर्ट दिया है वह आनन फानन में नहीं दे दिया है, वह बिल्कुल वहाँ कोर्ट से जान जानकर सूचना लेकर और तब उन्होंने यह रिपोर्ट दिया है कि शिक्षा विभाग ने केस को कराया मेंशनिंग। और ये अच्छी खबर है, अगर ऐसा हो गया ही है तो अब जल्द से सुनवाई होगी और हम लोग की बहाली प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। ठीक है, तो बस इतना ही कहने के लिए मैं आज आपके सामने आया था। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।